Welcome to Selection Mentor. Last class हम नहीं ले पाए थे कुछ कारणों की वजह से, लेकिन उससे पहले हमने डायरेक्शन डिस्टेंस टॉपिक ख़त्म कर लिया था, लेकिन आप लोगों का उतना रिस्पॉन्स हमें नहीं मिल पा रहा है जितना हमें मिलना चाहिए। uh, तो मेरी सबसे पहले आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपना रिस्पॉन्स दिखाइए, क्योंकि आप लोगों के लिए ही ये लेक्चर्स आ रहे हैं। अदरवाइज़ हम डायरेक्ट क्वेश्चंस वगैरह भी मूव कर सकते हैं। बेसिक कंसेप्ट बताना केवल इसीलिए ज़रूरी हो जाता है ताकि जब भी हम क्वेश्चन करें तो कहीं फंसे ना। आ, तो नेक्स्ट टॉपिक जो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं that is blood relation. Blood relation के इस टॉपिक के अंदर हमें जो जो इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो देखना है, जैसे हमने डायरेक्शन डिस्टेंस में भी देखा था, कोडिंग डिकोडिंग में भी देखा था, तो इसके अंदर भी कुछ बेसिक चीज़ें जो हमें देखनी है वो हम आज के लेक्चर्स में देखेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ Blood Relation की, तो Blood Relation टॉपिक जो आपके पास में है, इस टॉपिक के अंदर तीन कैटेगरी के क्वेश्चन आपके सामने आते हैं। ठीक है, तो होता क्या है Blood Relation, बेसिकली आपको पता होगा, तो मेरे हिसाब से आपको ये डेफिनेशन बताने की जरूरत नहीं है कि any relation in the world which either by the birth और by the marriage is called the blood relation. देखो, बाय the birth जो होते हैं वो आप डायरेक्टली आप बोलते हैं अंकल हो गए, आंट हो गई, आपके फादर हो गए, मदर हो गए, ग्रैंड फादर हो गए, ग्रैंडसन हो गए, ग्रैंड चाइल्ड हो गए, that is called by birth. And by marriage that's called in laws, इनको बोला जाता है इन लॉज। ठीक है, क्योंकि ये लॉ के अकॉर्डिंग आपके साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है, आ, तो उसी तरीके जैसे आपको यहाँ दिया हुआ है father in law, mother in law, mother father, ये सब जो है बाय बर्थ हैं और ये सब आपके पास में क्या है, बाय मैरिज। तो Blood Relations के जो टॉपिक्स हैं जो हम जिन पे क्वेश्चन सॉल्व हम करेंगे वो कुछ ये हैं। देखो, जंबल डिस्क्रिप्शंस जो आते हैं आपके पास वो इसी के अंदर आते हैं। जंबल डिस्क्रिप्शन हो गए, रिलेशनल पजल हो गई। रिलेशनल पजल के अंदर क्या होता है आपके पास, रिलेशनल पजल के अंदर एक रिलेशन की पूरी पजल दी जाएगी जिसमें आपके पास रिलेशन होंगे चार पाँच या पाँच छः पर्सन होंगे आपके पास। जैसे सपोज छः पर्सन आपके पास हो गए, उनके आपस में रिलेशंस दिए जाएंगे, तो उससे आपको क्या बनाना पड़ेगा, एक फैमिली ट्री। जैसा कि नीचे आपको एक टॉपिक दिख भी रहा होगा फैमिली ट्री का, तो आपको क्या बनाना पड़ेगा, एक फैमिली ट्री की कौन किससे किस तरीके से रिलेट करता है, that is called relational puzzle. Coded relation होते हैं, जैसे आपके पास हमने डायरेक्शन के अंदर कोडिंग देखी थी, star hash underscore question mark percentage, उसी तरीके से कोड कोड कोडेड रिलेशन होते हैं जिसमें यही सब सिंबॉलिक फॉर्म यूज़ की जाती है। एट the rate हो गया, हैश हो गया, परसेंटेज हो गया, डॉलर हो गया, ये सब तरीके के। ठीक है, और मिसलेनियस क्वेश्चन आपको पता ही है, जो कि बेसिक वन लाइनर्स हो सकते हैं आपके पास में, टू लाइनर्स हो सकते हैं, ये सब किसके अंदर आते हैं, मिसलेनियस क्वेश्चन के अंदर आते हैं। एक कैटेगरी हमारे पास होती है जंबल्ड। जंबल्ड में के अंदर क्या होता है कि आपस में एक दूसरे से क्या होता है, लिंक होता है।
जंबल फॉर्म होती है वो हमारे पास में, और उसके अंदर चीज़ें जो हैं आपस में जंबल्ड फॉर्म में होती है, मतलब हमें नहीं समझ में आता। जैसे वन वर्ड्स के रिलेटेड जो वन लाइनर्स के कुछ क्वेश्चंस होते हैं हमारे पास में जो जंबल्ड होते हैं कि इसने इसको देख करके ऐसा कहा, ठीक है, कि वो मेरे बेटे की माता के भाई का बेटा है, इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं दैट्स कॉल्ड जंबल्ड फॉर्म, ठीक है। तो ये चार तरह के क्वेश्चन एग्जाम में हमसे पूछे जाते हैं। सबसे पहले आते हैं फैमिली ट्री पे। फैमिली ट्री के अंदर हमारे पास में किस तरीके से रिलेशन होते हैं, तो ये पढ़ने की हमें जरूरत नहीं है, हम सीधे फैमिली ट्री पे आते हैं, ठीक है। बस एक ये लाइन देख लो, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होता है ये एक, ठीक है, जिसमें क्या होती है जनरेशंस का आपस में रिलेशन दिखाया जाता है। बाकी ये सब चीज़ें आपके ध्यान की नहीं, देखना हो तो स्क्रीनशॉट लेकर के आप बाद में पढ़ सकते हो उनको, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हम आते हैं, देखो में फैमिली ट्री है वो कुछ दिखाई देता है। तो इस फैमिली ट्री के अंदर हमारे पास में क्या है, देखो जैसे ये आपस में रिलेशन उन्होंने दिखाए हैं, यहाँ से अगर मैं रिलेशन देखूँ तो एक वीना वीना नाम की लड़की है, ये उसके माता पिता हैं, ठीक है, और वीना के भाई बहन वगैरह बता रखे हैं कि विष्णु हो गया, रवि हो गया, गुरु, ये सब इनके भाई बहन हैं। तो इसका मतलब ये एक पूरी फैमिली है। ये अगर आपको दिख रही हो तो ये एक पूरी फैमिली है अलग से। तो ये जो फैमिली बनी है आपके पास, ये क्या बनी है, ये बनी है बाय बर्थ, ये बनी है हमारे पास में बाय बर्थ, ठीक है। अब क्या हुआ कि इस वीना की जो शादी है वो किससे हो गई, लक्ष्मी नारायण से हो गई। जैसे ही इनकी आपस में शादी हुई तो उस आज जो शादी के लिए या मैरिज के लिए जो सिंबल यूज़ किया जाता है वो ये होता है, ठीक है। ये हमेशा मैरिज के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि अभी आपस में एक दूसरे से जुड़ चुके हैं, यहाँ पे जितने भी आपको ये सिंबल दिख रहे हैं। अब जब हो गया है तो ये एक अलग फैमिली है आपके पास में, अगेन ये बाय बर्थ है। और अब ये जो फैमिली आपस में जुड़ी हैं ये सब आपस में क्या है, इन लॉज हैं, ये आपस में क्या है, इन लॉज हैं, ठीक है। ये इन लॉज हो गया और बाय बर्थ हो गया। अब क्या हुआ कि ये लक्ष्मी नारायण और वीना के जो बच्चे हैं वो हैं अर्जुन, अक्षय और अन्नू, अन्नी, तीन बच्चे हैं, जिनमें से क्या दो बच्चे हैं अर्जुन और अक्षय, जिसमें से अर्जुन की जो शादी हुई है वो अन्नी के साथ हुई है और इनकी एक बच्ची है मायरा। बात समझ में आ रही है? मतलब ये एक अगेन एक फैमिली हो गई वापस से, ये वाली, ये ये एक न्यूक्लियर फैमिली हो गई। तो ये आपको रिलेशनल चार्ट समझ में आ रहा होगा। ये थर्ड फर्स्ट जनरेशन है, ये फर्स्ट जनरेशन है, ये सेकंड जनरेशन है, and the last one is this is third generation, और जो सबसे आखिरी में बच्ची दिखाई दे रही है that is called fourth generation, fourth generation, ठीक है। तो ये चार जनरेशन यहाँ पे आपको दिखाई गई हैं, ठीक है। ये ग्रैंड पेरेंट्स हैं। इस लड़की के लिए अगर मायरा के लिए बात की जाए तो ये ग्रैंड पेरेंट्स हैं ये सारे के सारे, और ये ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स हैं। फोर्थ जनरेशन के लिए सबसे फर्स्ट वाली जनरेशन कहलाती है ग्रेट ग्रैंड जनरेशन, ये कहलाती है ग्रैंड जनरेशन, ये कहलाती है आपके पास में पेरेंट्स हो गए, अंकल, ये अक्षय कौन हो गए, इसके अंकल हो गए, ये इसकी मॉम हो गई, ये इसके डैड हो गए, ये मायरा खुद हो गई, ठीक है। तो ये पूरा रिलेशनल चार्ट है जो आपस में एक दूसरे के रिलेशन को बताता है। जैसे अगर मैं रिलेशन की बात करूं तो अगर कोई कहता है कि अर्जुन कौन है, तो अर्जुन कौन है वीणा का, तो अर्जुन वीणा का बेटा है, अर्जुन वीणा का बेटा है। और वीणा अर्जुन की कौन है, तो वीणा अर्जुन की माता है। रिलेशन समझ में आया? अर्जुन वीणा का कौन है, अर्जुन वीणा का बेटा है, और वीणा अर्जुन की कौन है, माता है। विष्णु की अगर हम बात करें तो जो विष्णु है हमारे पास में, वो विष्णु अर्जुन का कौन है, तो विष्णु अर्जुन के चाचा हैं, चा, सॉरी विष्णु अर्जुन के मामा हैं। मामा मतलब मैटरनल अंकल। देखो अगर मैटरनल अंकल लिखा हुआ है मीन्स मामा, मैटरनल अंकल मीन्स मामा, और यदि पीयू मतलब पैटर्नल अंकल लिखा हुआ है मतलब चाचा। तो यहाँ चाचा कौन है, चाचा है गुरुराज। गुरुराज कौन है, चाचा। किसके, ये हम बात किसकी कर रहे हैं, अर्जुन की, अर्जुन की बात कर रहे हैं। और मैटरनल अंकल कौन है, रवि हो गया, विष्णु हो गया, ये सब मैटरनल अंकल हैं इसके। यहाँ तक बात क्लियर है आपको? तो ये जो चार्ट है आपको थोड़ा सा दिमाग में रहना चाहिए ताकि हम रिलेशंस को आइडेंटिफाई कर सकें, कौन किसका क्या लगता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखो ऑब्जर्वेशन ऑफ फैमिली ट्रीज ने यहाँ पे थोड़ा सा बताया है कि Akshay and Arjun are the brothers, Akshay and Arjun are the brother and Anni is the wife of Arjun. Anni wife है किसकी, अर्जुन की। क्लियर है। Myra is the daughter of Anni and Anni and Arjun, ये भी हमें पता है। Veena is the mother of Akshay, ये अभी अभी हमने देखा था ऊपर। And she has three brother, उसके तीन भाई है, किसके, वीना के। कौन कौन है, गुरु, रवि, विष्णु, ठीक है। चलिए ये अब आप समझ गए होंगे। छोटी सी एक ये टेबल और देख लो, वैसे अब ये इतनी काम की होगी, इतना इजी नहीं है, सब लोगों को सब पता है कि कौन सा किसका रिलेशन है। तो मदर और फादर का जो बेटा होता है वो माई सेल्फ या फिर ब्रदर होगा, जो बात बोल रहा है, ठीक है, वो माई सेल्फ, जैसे मैं बोल रहा हूँ मेरे मम्मी और पापा का मैं बेटा हूँ, ठीक है, या मेरा भाई वो भी उनका बेटा है, ठीक है, उनकी डॉटर वो भी माई सेल्फ हो सकती है if I am a girl, या मेरी सिस्टर हो सकती है, या माई सेल्फ हो सकती है, ठीक है। ब्रदर की अगर मैं बात करूँ तो मदर्स और फादर्स ब्रदर कौन कहलाते हैं, अंकल। यदि मदर्स ब्रदर है तो मैटरनल अंकल, यदि फादर्स ब्रदर है तो पैटर्नल अंकल, यदि मदर्स सिस्टर है तो मैटरनल आंट, यदि फादर सिस्टर है तो पैटर्नल आंट। इसी तरीके से सारे चलते हैं। मदर और फादर्स फादर, मेरी माता या मेरे पिता के पिता कौन कहता है, ग्रैंडफादर, उनकी वाइफ ग्रैंड मदर, ठीक है।
तो हस्बैंड्स और वाइफ सिस्टर, हस्बैंड या वाइफ की जो सिस्टर है वो क्या कहलाएगी, सिस्टर इन लॉ कहलाएगी, ठीक है। हस्बैंड और वाइफ का जो ब्रदर है वो क्या कहलाएगा, ब्रदर इन लॉ कहलाएगा। और डॉटर्स का हस्बैंड, बेटी का पति क्या कहलाएगा, सन इन लॉ कहलाएगा। और बेटे की पत्नी क्या कहलाएगी, डॉटर इन लॉ कहलाएगी। बहुत ईजीली, हमको पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ दिमाग में रखना है कि हमारे पास चलते हैं। क्लियर है? ये सब आप देख कर लेना, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये मैं एक लास्ट वाला बता देता हूँ कि ग्रैंड सन और ग्रैंड डॉटर्स डॉटर, ग्रैंड सन और ग्रैंड डॉटर की जो बच्ची है वो क्या कहलाएगी, ग्रेट ग्रैंड डॉटर। इसका उल्टा कर दोगे तो ग्रेट ग्रैंड फादर और ग्रेट ग्रैंड मदर। तो ग्रेट लग गया किसके लिए, फोर्थ जनरेशन के लिए। क्लियर है? Very good. देखो डिकोडिंग द जंबल डिस्क्रिप्शन, तो जंबल डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको क्या बताया था, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, पॉइंटिंग वाले, कि एक दूसरे को पॉइंट करते हुए बताया जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहली फॉर्म हम चेक करते हैं जंबल डिस्क्रिप्शन वाली। तो जंबल डिस्क्रिप्शन का यहाँ पे हमें एग्जाम्पल भी दिया गया है। तो जंबल डिस्क्रिप्शन के अंदर जो सबसे पहला क्वेश्चन है दैट इज क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। Pointing to a photograph of a boy mister Ram said. कौन कह रहा है? मिस्टर राम कह रहा है। किसको देखते हुए? फोटोग्राफ ऑफ अ बॉय, एक लड़के की फोटो को देखते हुए मिस्टर राम कह रहा है। तो मिस्टर राम को मैं आर बोल देता हूं। मिस्टर राम का जेंडर नहीं पता। वैसे देखो अगर ये मिस्टर नहीं लगाता ना तो मैं राम का जेंडर डिफाइन नहीं कर सकता, क्योंकि नेम से जेंडर डिफाइंड नहीं होते हैं। सबसे पहली चीज, नेम से जेंडर डिफाइंड नहीं होते हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। यदि सीता लिख रहा है तो सीता से ये आइडेंटिफाई नहीं करना है कि सीता लड़की है, नो, जब तक कि उसके आगे मिस, मिसेज या फिर शी, इन सब इन सब चीज़ों का प्रयोग नहीं किया। लेकिन यहाँ पे आपको बोला है मिस्टर राम, तो मिस्टर केवल लड़कों के लिए या फिर जेंट्स के लिए लगाया जाता है, तो ये हो गया मिस्टर। अच्छा एक चीज़ और बतानी बाकी है, अगर सर्कल आप करते हो किसी लेटर के आगे दैट इज कॉल्ड फीमेल. यदि आप सर्कल करते हो या आप स्क्वायर बनाते हो किसी लेटर के आगे that means it is a male, ठीक है। तो मेल के लिए आपके पास में क्या यूज होता है, स्क्वायर यूज होता है, और फीमेल के लिए सर्कल यूज होता है। यदि आप दो लोगों के बीच में इस तरह का साइन लगा रहे हो मींस दे आर कपल. यदि एक सिंगल एरो जा रहा है मतलब ब्रदर और सिस्टर, ठीक है, सेम लाइन में। यदि सेम लाइन में वर्टिकली जा रहा है मतलब जनरेशन गैप आ गया, ए बी के फादर या मदर कुछ भी हो सकते हैं और बी ए का सन या डॉटर कुछ भी हो सकता है। तो क्वेश्चन पे वापस आते हैं, pointing to a photograph of a boy, boy मतलब एक लड़के की फोटो देखते हुए मिस्टर राम, राम कहते हैं, क्या कहते हैं, ही मतलब कौन, वो बॉय जिसकी बात हो रही है, वो बॉय जिसकी बात हो रही है कि he is the son of the only son, कि ये बेटा है, ठीक है। तो मैंने एक वर्टिकल एरो बना दिया कि ये बेटा है, ठीक है, बेटा है, किसका बेटा है, that he is a son of the only son. Only son का कंसेप्ट भी मैं भी आपको बताऊंगा कि that he is a son of the only son of my mother. अच्छा, तो किसकी my mother, किसकी मदर, राम की मदर। राम की मदर सपोज ये मैंने मान ली, ये राम की मदर है। तो क्या बोल रहा है, he is a son of the son of my only son of my mother. Only son कौन हुआ मेरी माँ का, मेरी माता का ओनली सन राम खुद हुआ। राम की माता का ओनली सन कौन हुआ, राम, क्योंकि ओनली सन का मतलब होता है एक लौता बेटा। ओनली सन का मतलब होता है एक लौता बेटा, मतलब और कोई लड़का अब नहीं होगा उसके परिवार में, मतलब बेटे में एक ही बेटा होगा, बेटियां हो सकती है, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो he is the son of the only son of my mother. तो राम की माता का ओनली सन राम हो गया और उसका सन कौन है, ये लड़का है। तो इसका मतलब राम का कौन हो गया, सन हो गया। कौन, ये, ये राम का सन है। और राम किसका सन है, उसकी माता का एक लौता सन है। तो क्या पूछ रहा है, how is mister Ram related to that boy. तो राम कौन लगेगा, फादर। राम कौन लगेगा, फादर। किसका लगेगा राम फादर, बॉय का। I think समझ में आ गया होगा। यदि कोई दिक्कत है मैं फिर से बता देता हूं, लेकिन इसको दोबारा बताने से पहले मैं एक कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं ओनली का। चलिए यही मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं ओनली का कंसेप्ट। देखो ओनली कंसेप्ट क्या कहता है, ओनली कंसेप्ट क्या कहता है हमें, ओनली कंसेप्ट में ये चीजें आती हैं, ओनली सन, ओनली डॉटर, ठीक है, एक आता है ओनली ब्रदर और एक आता है ओनली सिस्टर। चार आते हैं। ओनली सन का मतलब होता है कि बेटा सिर्फ एक होगा, एक ही बेटा होगा, सन केवल एक होगा, डॉटर्स कितनी भी हो, हो सकती हैं, ठीक है, more than one, more than one या जीरो या फिर वन, क्या हो सकती हैं, डॉटर। कौन हो सकती हैं, डॉटर, ठीक है। ओनली डॉटर का मतलब बेटी सिर्फ एक होगी, एक ही डॉटर होगी, एक ही डॉटर होगी, लेकिन मोर देन वन, जीरो या वन कौन हो सकते हैं, सन हो सकते हैं, वो हमें नहीं पता, लेकिन बेटी एक ही होगी, ये क्लियर है। यहाँ बेटा एक ही होगा या बेटी एक ही होगी। ओनली ब्रदर मतलब भाई एक ही होगा, वन ही ब्रदर होगा, ओनली वन, भाई एक ही होगा। सिस्टर्स कितनी भी हो सकती हैं, सिस्टर्स कितनी भी हो सकती हैं। ओनली सिस्टर मतलब बहन सिर्फ एक ही होगी, बहन सिर्फ एक ही होगी, भाई कितने भी हो सकते हैं, भाई कितने भी हो सकते हैं, बहन सिर्फ एक ही होगी, ठीक है। किसकी बहन, दो लड़कियां हैं सपोज, टू गर्ल्स हैं, टू गर्ल्स हैं, तो ओनली सिस्टर का मतलब क्या हो गया कि लड़की की बहन लड़की, लड़की की बहन लड़की, इसके लिए ये इकलौती बहन है, इसके लिए ये इकलौती बहन है, तो इस केस में ऐसा हो सकता है, ठीक है। लेकिन दो लड़की से ज़्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि दो लड़की से ज़्यादा हो गई तो सिस्टर ओनली सिस्टर नहीं रहेंगी, फिर दो सिस्टर हो जाएंगी उनकी, ठीक है। ऐसे ही यदि दो बॉय हैं तो उनमें भी हो सकता है, पहला बॉय दूसरे बॉय का इकलौता भाई और दूसरा बॉय पहले बॉय का इकलौता भाई। समझ में आ रही है, यहाँ तक क्लियर है? तो ये चीज़ें याद रखोगे, ये बेसिक चीज़ें हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। ये नहीं पाऊंगी तो क्वेश्चन सॉल्व करने में दिक्कत आएगी। तो मैं फिर से बता देता हूँ कि pointing to the photograph of a boy Mister Ram said, Ram ने एक बॉय लड़के की फोटो देखते हुए कहा कि ये जो लड़का है ये इकलौता बेटा है, कि ये बेटा है, कि ये लड़का बेटा है किसका, मेरी माता के, मेरी माता के इकलौते बेटे, मतलब मेरे का, मेरा बेटा है ये। अगर मेरा बेटा है तो मैं इसका कौन हुआ, फादर। अगर ये मेरा बेटा है तो मैं इसका फादर हुआ, ठीक है। यहाँ देखो वो हुए राम कह रहा है, राम क्या क्या है, step number two, step number two हमारे पास क्या है, ये देखो राम, रामसन, और ये दोनों सेम पर्सन है, ठीक है। राम, रामसन और ये दोनों सेम पर्सन है, ठीक है। अब इसके और भी भाई हो सकते हैं, लेकिन अभी किसकी बात हो रही है, राम की, राम का बेटा, ठीक है। तो डिकोड यहाँ पे मेरे पास क्या आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इज, मतलब जो भी कंडीशन होगी उसमें ये क्या बनेगा, राम क्या ही बनेगा, फादर ही बनेगा उस लड़के का। क्लियर है? चलिए तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपको क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रीटा टोल्ड मनी, रीटा ने मनी से कहा, लेकिन इनका जेंडर अभी तक नहीं पता। आगे चलते हैं। The girl I meet, Rita ने मनी से कहा, रीटा ने मनी से कहा, क्या कहा, the girl I meet yesterday, ठीक है, रीटा ने किसी लड़की को देखा था कल। The girl I meet yesterday at the beach was the youngest daughter of the brother in law of my father, my friend's mother, ठीक है, my friend's mother. अब देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे उसने बोला है my friend's, my friend's mother, तो मेरा फ्रेंड जो है उसकी, अब वो ये ये भी हो सकता है क्योंकि इसका भी नहीं पता मुझे, तो एक बार इसी को लेके क्यों ना करें। तो रीटा ने मनी से कहा yesterday I um, I met the girl I met yesterday at the beach was the youngest daughter of the brother-in-law of my friend, my friend's mother, my friend's mother, ये मान लिया मैंने my friend's mother, ठीक है, youngest daughter of the brother-in-law of my friends, मेरी माता का ब्रदर इन लॉ कौन होगा, सोच सकते हो, उसकी माता का ब्रदर इन लॉ कौन होगा, उसके फादर का भाई, उसके फादर का भाई, ब्रदर इन लॉ हो गया किसका, इसका, ठीक है। तो क्या बोला जा रहा है, the girl I met yesterday at the beach was the youngest daughter of, किसकी youngest daughter, of the brother in law of my friend's mother. तो इसकी यंगेस्ट डॉटर, इसकी यंगेस्ट डॉटर कोई भी हो सकती है, ठीक है। वो गर्ल, उस गर्ल की बात हो रही है। फिर से बता देता हूँ, ये रीटा है। रीटा ने मनी से कहा, क्या कहा कि द गर्ल, मैं मनी को ही उसका दोस्त मान रहा हूँ, ठीक है। The girl I meet yesterday at the beach was the youngest daughter of the brother in law of my friends. My friends मतलब मनी, मनी उसका दोस्त है, माय फ्रेंड्स मदर मतलब मनी की मदर मतलब ये, उनका ब्रदर इन लॉ मतलब उसके पति का भाई, उसकी यंगेस्ट डॉटर ये लड़की है। तो how is the girl related to Rita's friend, तो ये लड़की रीटा के फ्रेंड जो मैंने मनी को माना है उसकी क्या लगी, तो ये कौन लगी, कज़न लगी ना, कि उसके उस मनी की माता के भाई प, पति मतलब मनी के पिता के भाई की बेटी, मनी के पिता के भाई की बेटी मतलब उसके चाचा या ताऊ की बेटी, उसकी कौन लगी, cousin. Answer is cousin. Clear है, आंसर इज कजिन। देखो समझने कैसे होता है, ये मनी हो गया, गर्ल हो गया, रीटा's फ्रेंड हो गया, रीटा's फ्रेंड के, रीटा's फ्रेंड, ठीक है, उसकी माता के ब्रदर इन लॉ ये हैं, उनकी बेटी, ये कौन हो गए, कजन। कौन हो गए, कजन। क्लियर है यहाँ तक? उसका फ्रेंड मनी भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है। मैंने मनी को मान लिया, यहाँ उसने किसी और को माना है, बात तो एक ही है। क्लियर है? पजल्स ज्यादा डीप में नहीं जाएंगे, आज हम दो ही कैटेगरी देखेंगे। रिलेशनल पजल्स होती हैं जिनके अंदर एक छोटी पजल दी जाती है आपको, जिसमें फैमिली की बात की जाती है। जैसे कि आपको ये क्वेश्चन दिख रहा होगा जिसमें दो से ज़्यादा लोग होते हैं, जनरली इसके अंदर पाँच या छः मेंबर्स होते हैं। उन पाँच और छः मेंबर्स का रिलेशन आपको बनाना पड़ता है, ठीक है, और कुछ नहीं करना होता। जैसे ही आप उनका रिलेशन बना लेते हैं क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। जैसे कि इस क्वेश्चन की बात करता हूं मैं, Ravi is the son of Aman's father's sister. Aman के फादर की बहन, अमन कोई होगा, उसके पिता होंगे कोई, मैंने उसके पिता ये मान लिया एफ, ये कौन है, अमन है। अमन के पिता की बहन S sister. Ravi is the son, Ravi उनका बेटा है, रवि ये रहा, रवि सन है, बेटा है। Sahil is the son of Divya. अब ये दिव्या कौन है, दिव्या हु, यहाँ पे हु किसको बताता है, लास्ट पर्सन को, जो उसके हु के पास में होता है ना, उसको हु रिप्रेजेंट करता है। Sahil is the son of Divya who is the mother of Gaurav and grandmother of Aman. Aman की ग्रैंड मदर है, अमन की ग्रैंड मदर कौन है, दिव्या।
दिव्या, सर्कल बनाओगे, Divya who is the mother of Gaurav, किसकी मदर है? गौरव, तो इसका फादर ये गौरव हो सकते हैं, and grand mother of Aman, तो इनको भी मैं गौरव बोल सकता हूँ और एक गौरव इसका भाई भी हो सकता है क्योंकि दोनों ही दिव्या के बच्चे होंगे, तो मैं गौरव यहाँ लिख देता हूँ, गौरव ये भी हो सकता है और इसका भाई भी हो सकता है। Ashok is the father of Tanya, Ashok Tanya का पिता है, ठीक है, एंड ग्रैंड फादर ऑफ रवि। अच्छा अशोक यहाँ पे होगा, ये अशोक है, अशोक क्या है? ग्रैंड फादर है ना, अशोक तो ग्रैंड फादर है, तो यहाँ पे ग्रैंड फादर आ गया, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो इसके पिता और इसकी बहन ये दोनों भाई बहन हैं, तो दिव्या और अशोक क्या हो गए आपस में, हस्बैंड वाइफ हो गए ना। तो अशोक के लिए क्या है, Ashok is the father of Tanya, Ashok is the father of Tanya and grandfather of Ravi. इसका मतलब इनका तान्या एक लड़की है, तान्या ये सिस्टर हो सकती है और कोई और भी इसकी बहन हो सकती है। हम एक इन जनरल मान के चल रहे हैं कि इनके दो बच्चे अगर होंगे तो एक गौरव ये हो गया और सिस्टर ये तान्या हो गई, और दो से ज़्यादा होंगे तो गौरव कोई और भी हो सकता है, तान्या कोई और भी हो सकती है। Divya is the wife of Ashok, ये हमने पहले ही बना दिया, Divya is the wife of Ashok, ठीक है। अब देखो क्या पूछा है, how Ravi related to Divya, Ravi कौन है? ये रवि है। How Ravi related to Divya, तो रवि कौन है दिव्या का? तो रवि छोटा है ना, तो रवि कौन लगा दिव्या का? ग्रैंडसन। रवि कौन लगा दिव्या का? ग्रैंडसन। यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, how is Gaurav related to Tanya, how is, next question है, how is Gaurav wife related to Tanya. तो गौरव की वाइफ तान्या से कैसे रिलेट करेगी? तो गौरव की वाइफ कोई भी हो सकती है, और गौरव की जो वाइफ होगी वो अमन की माता होगी, तो अमन की माता मतलब गौरव की वाइफ तान्या, तान्या जो कि गौरव की सिस्टर है, तो अमन की वाइफ तान्या की कौन लगेगी? अमन की वाइफ तान्या की सिस्टर इन लॉ लगेगी। ये भी क्लियर होगा आई थिंक आपको, क्लियर है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास में, आपके पास जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस तरीके से सॉल्व किए जाते हैं। यहाँ तक क्लियर है सबको, क्लियर है यहाँ तक? अब देखो एक क्वेश्चन शायद ये भी हमारे पास में है, a blind beggar has a brother who dead, ठीक है, a blind beggar has a brother who dead, ठीक है। What relation was the blind beggar to the brother who dead. अब क्या बोला है उसने, ब्लाइंड बैगर एक अंधा भिखारी है, had a brother who dead, उसका एक भाई था जो मर गया, ठीक है। What relation was the blind beggar to the beggar to the brother who dead, उसका उसके साथ क्या रिलेशन था? Brother is not the answer, brother is not the answer. अब देखो थोड़ा सा घुमा दिया आपको, क्या बोला गया है, ब्लाइंड बैगर जो था हैड अ ब्रदर, एक ब्लाइंड बैगर है, ब्लाइंड बैगर एक अंधा भिखारी जो कि लड़का लड़की कोई भी हो सकता है, उसका एक भाई था जो मर गया। What is the relation was the blind beggar to the brother who died? Brother is not the answer. मैंने क्या कहा, अगर भाई नहीं है तो कौन होगी फिर? बहन होगी। तो ब्लाइंड बेगर कौन हो गया? सिस्टर, जिसका एक भाई था, जिसका एक भाई था जो अब नहीं रहा। तो आंसर क्या हो गया? Sister. The word beggar does not specify any gender. Beggar से किसी जेंडर का पता नहीं चलता। इसका मतलब क्या हो गया कि ये कौन थी? एक गर्ल थी जो कि उसकी क्या थी? सिस्टर थी। तो हमेशा ध्यान रखना, नेम से, प्लेस से या फिर क्वांटिटी, किसी भी चीज से जेंडर का पता नहीं चलता है। कम्युनिटी से, इनसे किसी से जेंडर का पता नहीं चलता है। ये चीजें हमें दिमाग में याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। बाकी कोडेड रिलेशन की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे कोडेड रिलेशन में आपको, जैसे हमने बात करी थी अपनी लास्ट क्लास में डायरेक्शन डिस्टेंस के अंदर, वैसे यहाँ पे भी कोडेड रिलेशन में सिंबॉलिक फॉर्म यूज किए जाते हैं। और सिंबॉलिक फॉर्म के अंदर प्लस माइनस कुछ भी आता है, जैसे यहाँ प्लस लगा दिया तो अब क्या बोला गया, ए प्लस बी का मतलब क्या होगा, हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे ब्रदर। कौन किसका, वो यहाँ से पता लग रहा है, ए बी का, ए बी का प्लस का मतलब brother. A minus B, A minus B मतलब सिस्टर, कौन किसकी, ए बी की, माइनस का मतलब sister. A multiplied by B का मतलब फादर, कौन किसका, ए बी का, और मल्टीप्लाई का मतलब फादर। बात क्लियर है, ठीक है। अब देखो उसने क्या कहा है, अगर मैं इसके क्वेश्चन की बात करूं तो क्वेश्चन क्या कहा है, C is the son of M, C M का बेटा है। कैसे पता लगाओगे, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन यूज करना पड़ेगा सी को एम का बेटा बनाने के लिए। अगर सी को एम का बेटा बनाना है तो इसका मतलब क्या क्या चीज चाहिए होंगी, तो सी को एम का बेटा बनाना है तो उस कंडीशन में मल्टीप्लाई तो चाहिए ही चाहिए हमें, मल्टीप्लाई तो चाहिए ही चाहिए, तभी सी एम का बेटा बनेगा। और बेटा कब बनेगा, जब यहाँ पे आप एक प्लस का साइन और यूज करोगे, क्योंकि उससे ब्रदर निकल के आता है। ये हम दिमाग में कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो C is the son of M, तो यहाँ पे चेक करते हैं, एम ये रहा, चेक कैसे करना है, माइनस का मतलब क्या था, सिस्टर, एम एन की बहन है, एम माइनस है, एम एन की बहन है, एम एन की बहन है, एन मल्टीप्लाइड सी, मल्टीप्लाई का मतलब फादर, एन सी का फादर है, एन सी का फादर है। इसका मतलब क्या हुआ, कुछ ऐसा चार्ट बना अभी तक। और सी प्लस, प्लस का मतलब क्या हो गया, ब्रदर, सी भाई है किसका, एक्सक्यूज मी, सी भाई है किसका, एफ का, और एफ के बारे में कुछ नहीं पता क्योंकि एफ का किसी से रिलेशन नहीं दिया हुआ। तो यहाँ पे क्या सी बेटा हुआ एम का, नहीं, सी तो क्या हुआ, नीस, नेफ्यू। सी क्या हो गया? नेफ्यू एम का, तो पहला वाला तो गलत हो गया, ठीक है। दूसरा देखो एफ माइनस, माइनस का मतलब होता है सिस्टर, एफ बहन है सी की, एफ सी की बहन है, ठीक है। सी प्लस, प्लस का मतलब ब्रदर, सी एन का भाई है, सी एन का भाई है, एफ सी की बहन है, सी एन का भाई है, और एन मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब फादर, एन फादर है किसका? एम का, एन किसका फादर है? एम का। तो देखो इस कंडीशन के अंदर सी बेटा होगा क्या एम का? बिल्कुल नहीं, तो दूसरा भी क्या हो गया? गलत। तीसरे पे आते हैं, तीसरा कह रहा है एन प्लस एम, प्लस का मतलब होता है ब्रदर, एन किसका भाई है? एन भाई है किसका? एम का। एम माइनस, माइनस का मतलब सिस्टर, एम सिस्टर है किसकी? एफ की, और F multiply C, F father है किसका? सी का, मतलब एम का तो नहीं हुआ ना, मतलब वापस अंकल आंट वाला रिलेशन हो गया, सन तो हुआ ही नहीं, तीसरा भी गलत। अब एक ही बचा, इसको करके देखते हैं। एम मल्टीप्लाई एन, मल्टीप्लाई मतलब फादर, एम फादर है किसका? एम फादर है किसका? एन का। एन माइनस, माइनस मतलब सिस्टर, एन सिस्टर है किसकी? सी की, ठीक है, और सी प्लस सी भाई है किसका? एफ का। आ गया रिलेशन कि एम के तीन बच्चे हैं, एन सी और एफ, जिसमें सी उसका बेटा है, तो C is the son of M. बात आई थिंक सबको क्लियर होगी, हो गई है। तो इस तरीके से कोडिंग के भी क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्लास के अंदर हम Blood Relation के क्वेश्चन देखेंगे, फिर चाहे वो पजल फॉर्म में हो, चाहे कोडेड फॉर्म में हो, चाहे जम्बल्ड फॉर्म में हो। मिसलेनियस भी इसी तरीके से होता है। क्लियर है सबको? तो चलिए थैंक यू सो मच आज के लेक्चर के लिए, और प्लीज़ शेयर जरूर कीजिए कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए, और जितने ज़्यादा लोग इसको देखेंगे उतना अच्छा होगा। तो हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much, have a nice day.